नमस्कार, स्वागत आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर नाइन पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। आज के इस सेशन में उर्दू के उर्दू का एक पाठ होगा कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए और इस पाठ में एक नज़्म आप पढ़ेंगे। नज़्म का नाम है Aik aarzoo और इसके जो राइटर हैं उनका नाम मोहम्मद इकबाल है। और ये नज़्म पढ़ाने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में उपस्थित विशेषज्ञ का आप सभी से तारुफ करा दें। हमारे साथ जुड़े हैं प्रोफेसर मोहम्मद मुअज़्ज़मुद्दीन सर, आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। जो
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बच्चों, आपका भी इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में।
जी sir, department of education in languages से हैं और NCERT से, जो आपको पढ़ाएंगे इस नज़्म के बारे में। बहुत सारे सवाल भी होंगे और आपके मन में भी कुछ सवाल होंगे, उन्हें आप हम तक पहुंचा सकते हैं। उनके लिए आप हमें इसके लिए आप हमें लिख सकते हैं मोबाइल नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine और साथ ही साथ आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल करने के लिए आप नोट कर लीजिए email address D T H dot class nine at the rate C I T dot N I C dot I N. तो इन माध्यमों से हमारे साथ जुड़िए और इस विषय के इर्द गिर्द आपके जहन में कुछ प्रश्न उठते हैं, कुछ सवाल उठते हैं तो ज़रूर पूछिए, सर उनका उत्तर देंगे। सबसे पहले मैं सर से आग्रह करूंगा कि जो राइटर हैं इस नज़्म के इकबाल, उनके बारे में थोड़ा सा परिचय हमारे छात्रों को, हमारे लर्नर्स को करा दें।
<clears throat> जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बच्चों, आपके लिए इकबाल का नाम कोई नया नहीं है, आपने पहले भी पढ़ा होगा, इकबाल का नाम सुना होगा। और जैसा कि अगर आप उनका सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलसितां हमारा, या लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, तो इस तरह की उनकी और सारी नज़मों के हवाले से आप अल्लामा इकबाल से वाकिफ़ होंगे, कुछ ना कुछ उनके बारे में पढ़ा होगा। चूँकि आज आप नौवीं जमात का एक सबक पढ़ रहे हैं Aik aarzoo, तो यहाँ तक आठवीं Class तक आपने अल्लामा इकबाल में बहुत कुछ पढ़ भी लिया होगा, सुन भी लिया होगा, ज़ाती तौर पे भी मुताला किया होगा। अल्लामा इकबाल पूरे उर्दू शायरी पर अगर हम बात करें तो उसमें आपकी एक बड़ी ही इनफरादी शख्सियत है, कोई दूसरा उस मुकाम को नहीं पहुँच पाया है जो इकबाल का मुकाम है पूरी उर्दू शायरी में। तो इनकी पैदाइश नौ नवंबर अट्ठारह सौ सतहत्तर को सियालकोट पंजाब में हुई थी और उनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था। वो दीनदार आदमी थे और ख़ास तौर से वो तसव्वुफ़ की तरफ माइल है, तसव्वुफ़ से उनका बहुत लगाव था। ज़्यादा तालीम याफ्ता तो नहीं थे वो, लेकिन तालीम का बहुत शौक़ रखते थे और अपने बच्चों की तरबियत में उन, उन्होंने बहुत अच्छी तालीम दिलाई, उनका बहुत बड़ा हाथ है। और इकबाल को बार बार वो नसीहत करते रहे, ख़ास तौर से कलाम पाक की तिलावत के, के वक्त वो जब अल्लामा इकबाल का कुरान शरीफ पढ़ते थे, तिलावत करते थे फ़जर की नमाज़ के बाद, तो उनके वालिद ने एक बार उनसे कहा कि बेटा कलाम पाक को ये सोच कर पढ़िए कि समझिए कि आप पर ही ये नाजिल हुआ है, आप पर ही उतरा है, अल्लाह खुदा ताला आपसे ही हम कलाम हैं। इकबाल कहते हैं कि वालिद की इस नसीहत का उन पर बहुत असर हुआ और उन्होंने बरसों एक एक आयत पर बरसों गौर किया है और उससे बहुत अच्छे नतीजे निकाले हैं। तो उनकी पूरी शायरी में कहीं ना कहीं एक इस्लामी रूह नज़र आती है, कलाम पाक की रूह नज़र आती है जो बाद में पैदा हुई उन्नीस सौ पाँच के बाद। उनके <clears throat> बड़े भाई शेख अता मोहम्मद का भी उनके तरबियत में बहुत हाथ है और उनकी वालिदा भी जो है मुल्क मिल्लत से बड़ा जज्बा था उनका जो है, और उनके इकबाल की तरबियत में उनकी वालिदा की भी बहुत बड़ा हाथ है। अल्लामा इकबाल की तालीम अठारह सौ इक्यानवे में मिडिल पास किया उन्होंने, अठारह सौ तिरानवे में मैट्रिक किया, फिर अठारह सौ पंचानवे में उन्होंने मैट्रिक के, के लिए लाहौर के मज़ीद तालीम के लिए अठारह सौ निन्यानवे में उन्होंने फ़िलासफ़ी में एम ए किया। इसी दौरान हिमायत इस्लाम अंजुमन हिमायत इस्लाम लाहौर के जलसे में शिरकत करने लगे। उस वक्त बहुत बड़ी अंजुमन थी वहाँ पे लाहौर में, और उसमें शिरकत करते थे। अब ये नई नई शायरी इनको मुतारिफ़ हो रही थी तो वहाँ के जलसों में अपना कलाम पेश करने लगे थे और वहाँ से इनकी मकबूलियत में बहुत इजाफ़ा हुआ। और उसी दौरान उनके प्रोफेसर आर्नल्ड से इनकी मुलाकात हुई, जिनके फ़लसफ़े के उस्ताद थे, और फ़लसफ़े जब आर्नल्ड से मुलाकात हुई तो अल्लामा इकबाल की प्यास और बढ़ गई तालीम की, और इस फ़लसफ़े उनके फ़लसफ़े की मज़ीद तालीम उन्होंने प्रोफेसर आर्नल्ड से हासिल की। इनके एक उस्ताद ग़ुलाम हसन से थे, उनके थे भी, उनसे मैं कुरान की तालीम हासिल की। इनके एक अहम उस्ताद सैयद मीर हसन थे, जिनसे उन्होंने उर्दू, फ़ारसी, अरबी पढ़ी, उस अदब की तालीम हासिल की। और सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ पाँच में इंग्लिस्तान रवाना हुई है। इंग्लिस्तान रवाना हो गए तो वहाँ पर उन्होंने <clears throat> ईरान में माबाद तबीयत का इर्तिक़ा, वहाँ की पीएचडी डिग्री ली, यानी metaphysics and development of metaphysics in Iran. उसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे सात में लंदन में वकालत का इम्तिहान पास किया, बैरिस्टर अकला हुए, जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे आठ में वापस हुए। <clears throat> उन्नीस सौ तीन में इनको हुकूमत बरतानिया की तरफ से सर का ख़िताब मिला। तो उस वक्त हुकूमत बरतानिया मुख्तलिफ़ लोगों को जो इसमें कोई अहम कारनामा होता था अंजाम देते थे तो कोई ना कोई ख़िताबात से नवाजा जाता था। उस वक्त उन्नीस सौ तेईस में जब इनको सर का ख़िताब दिया गया तो अल्लामा इकबाल ने यह कहकर लेने से मना कर दिया कि सबसे पहले मेरे उस्ताद को आप ख़िताब दीजिए, कोई उनको इनाम दीजिए, उसके बाद मैं इसको कबूल करूँगा। तो फिर हुकूमत ने उनसे दरियाफ़्त किया कि आपके उस्ताद यानी शम्सुल उलमा सैयद मीर हसन जो है उनकी किसी किताब का नाम बताइए। तो एक बड़ा दिलचस्प वाक़या है, अल्लामा इकबाल ने जो जवाब दिया यही कहा कि मैं उनकी ज़िंदा किताब मैं ख़ुद हूँ, यानी अपने उस्ताद की ज़िंदा किताब मैं ख़ुद यानी इकबाल हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि फिर उनको शम्सुल उलमा का ख़िताब दिया गया मीर हसन को। उसके बाद अल्लामा इकबाल ने सर का ख़िताब कबूल किया। यह दाग दहलवी के शागिर्द थे। दाग दहलवी उस वक्त हैदराबाद में थे और मुलाकात कभी नहीं हुई अल्लामा इकबाल की दाग दहलवी से, लेकिन ख़त किताबत के ज़रिए ये कलाम भेजते तो वहाँ से इसलाह करके वापस लौटा देते थे।
और एक वक्त ऐसा आया जब दाग देहलवी ने इनको ये कहकर मना कर दिया, अब आपके कलाम को इस्लाह की ज़रूरत नहीं है। उसी दौरान इकबाल ने इब्तदाई कलाम में बच्चों की शायरी पर बहुत तवज्जो दी है, बच्चों की तरबियत के लिए बहुत तवज्जो दी है। मामूली मामूली वाक़यात पे, अखलाकी अक़दार पर उन्होंने नज़में लिखी हैं और ये सब के इसे तकरीबन ग्यारह नज़में हैं जो सब की सब बांग दरा में हैं और ये हकायती नज़म है, तर्जमा शुदा है, यानी हकायती नज़मों से कोई ना कोई हमें कदर सीखने को मिलती है, कोई ना कोई ऐसा पहलू है जो हमें मुतासिर करती है। दूसरी चीज़ ये कि अल्लामा इकबाल के नेचर से बड़ा गहरा लगाव था। नेचर के यहाँ एक मैं जो रोमांटिसिज्म का तसव्वुर आता है, फ़ायदा उससे फ़ायदा उठाया, नेचर की तरफ मायल था और उस नेचर के हवाले से इनके यहाँ रोमांटिसिज्म का तसव्वुर शुरू शुरू में बहुत रहा है और कुदरत यानी नेचर से इनका बहुत लगाव था और नेचर के वसीले से इनकी जज्बात निगारी और मंज़र निगारी बहुत अच्छी देखने को मिलती है इनके यहाँ। इनके यहाँ चरिंद हैं, परिंद हैं, पहाड़ हैं, दरिया है, झरना, नदी, जंगल, फल फूल वगैरह, यानी सभी चीज़ों को अपनी शायरी में मुनासिब जगह दी है और उनसे न सिर्फ यह कि एक उनका सिर्फ नामों का सहारा लिया है बल्कि उनके हवाले से कहीं ना कहीं अखलाकियात पर भी ज़ोर दिया है। यहाँ तक कि मज़ाहिर फ़ितरत के लिए उन्होंने हैवानों का सहारा लिया है, गिलहरी है, मक्खी है, पहाड़ है या शहद की मक्खी वगैरह जो है, और इस तरह की चीज़ें लेकर उन्होंने बच्चों के लिए हकायती नज़में लिखी हैं। बच्चों की तरबियत और परवरिश पर तवज्जो दी है कि वो बाउसूल ज़िंदगी गुजारें, बेमकसद ज़िंदगी ना गुजारें। इंसानी ज़िंदगी का मकसद यही है कि जो कुछ हम दुनिया में आए हैं तो एक उसूल के तहत हमारी ज़िंदगी गुजरे ताकि हम इस दुनिया में और माशरे को में लिए कोई फ़लाह व बहबूद का काम कर सकें। तो इकबाल का ये बड़ा ख़ास नज़रिया था और पूरी शायरी अगर हम देखें तो उनकी पूरी शायरी पयामी शायरी है। कहीं न कहीं नज़मों के ज़रिए, मज़ाहिर फ़ितरत के ज़रिए, हैवानों के ज़रिए, मुख्तलिफ़ और वाक़यात के ज़रिए कोई ना कोई वो पैगाम ज़रूर देते हैं। उनका नज़रिया यही था कि फ़र्द और माशरे की इस्लाह होनी चाहिए, लिहाजा शुरू से ही उन्होंने अपनी शायरी में तरबियती निगाह डाली है। यानी इस तरबियती निगाह का मतलब ऐसी निगाह डाली जिससे तरबियत हो सके, ट्रेनिंग हो सके बच्चों की, माशरे की।
जी।
फ़लसफ़ा ख़ुद ही उनका ख़ास नज़रिया है, लेकिन यहाँ उसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन इससे इतना कहना ज़रूरी ज़रूर ज़रूरी मालूम होता है कि ये फ़लसफ़ा इंसान को ख़ुद की शनाख्त पर ज़ोर देता है कि हम दुनिया में किस लिए आए हैं, किस लिए हमें भेजा गया है, हम यहाँ आने का क्या मकसद है। तो फ़लसफ़ा ख़ुदी, तो इसके तहत उन्होंने बहुत सारी बातें कही हैं, यहाँ उसका मौका नहीं है, बाद में करेंगे।
जी, डेफिनेटली काफ़ी कुछ आपने बताया इकबाल के बारे में।
तो जी।
आगे बढ़ें सर, आज की जो नज़्म है Aik aarzoo, उस पर चर्चा आप करें। इससे पहले मैं चाहूँगा कि एक बार आप ये बता दें नज़्म होता क्या है, नज़्म किसे कहते हैं?
चलिए, बहुत अच्छा सवाल है।
जी।
नज़्म का देखिए, इस पर हम दो तरह से गौर, दो तरीके से गौर कर सकते हैं। नज़्म को तो एक हम लुग़वी मानी, यानी जो कुछ लुग़त में है डिक्शनरी में उस पर हम गौर करें।
तो नज़्म का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में बहुत मुनज़्ज़म तरीके से कोई चीज़ हो। मिसाल के तौर पर अगर आप क्लासरूम में है जा रहे हैं और अगर कहीं कुर्सी तितर बितर लगी हुई इधर है, कुछ इधर उधर है, यानी बिखरी बिखराव है, तो ज़ाहिर सी बात है वो नज़्म नहीं है, बल्कि नज़्म उस वक्त हम देखने मिले कुर्सियाँ कायदे से लगी हों, तरतीब से लगी हों, आगे पीछे ना हो और एक तरीके से लगी हों, तो हम कहते हैं भाई क्या नज़्म ज़ब्त है। तो नज़्म ज़ब्त का मतलब जो होता है कि जहाँ एक बाकायदा उसूल के तहत कोई काम हो। दूसरी मिसाल हम ये देख सकते हैं, अगर आपने मोती देखे हो कि मोती अलग अलग बिखार बिखरी हुई हो तो ज़ाहिर सी बात है कि उनमें कोई कशिश नहीं होती, लेकिन अगर उन्हीं मोतियों को हम एक धागे में पिरो दें तो एक माला बन जाती है, तस्बीह बन जाती है और ख़ूबसूरत लगती है। तो कहीं ना कहीं किसी चीज़ को एक मुनज़्ज़म तरीके से एक बाकायदा तौर पर उसको पेश करने का नाम हम नज़्म कहते हैं। जब हम अदब के ज़रिए बात करते हैं नज़्म को, तो हम हर वो चीज़ नज़्म है, हर वो कलाम नज़्म है जो नस्र नहीं है। यानी किसी भी अदब में दो तरह के लिटरेचर होते हैं, चीज़ें होती हैं, एक प्रोज़ होता है, एक पोइट्री होते हैं। तो प्रोज़ को हम नस्र कहते हैं और पोइट्री को नज़्म कहते हैं। तो इसका मतलब जो चीज़ नस्र नहीं है वो नज़्म है। लेकिन नज़्म बाकायदा जो हम देखते हैं उर्दू अदब में बात करते हैं तो यहाँ गज़ल भी है, कसीदा भी है, मरसिया भी है, मसनवी भी है, मुसद्दस है, मुखम्मस है, रुबाई है, क़ता है वगैरह वगैरह। तो ये सारा अगर देखें तो ये सारी चीज़ें नज़्म है। बाकायदा इसमें एक बहर बहर है, वज़न है और तरतीब है इसमें जो है। तो ज़ाहिर बात है इनमें एक नज़्म तो पैदा है। लेकिन अगर हम इस्तिलाही मानों में नज़्म पर गौर करते हैं तो नज़्म का मतलब वो है जिसमें कि जो बाकायदा उन्वानात के तहत किसी मौज़ू पर उन्वानात के तहत नज़्में लिखी जाने लगी। ये तकरीबन अठारह सौ चौहत्तर और पचहत्तर की बात है जब बाकायदा गज़ल के के ख़िलाफ़ एक आवाज़ बुलंद हुई और ये कहा कि इससे हमारे इसलाह के, हमारे किरदार की इसलाह नहीं हो सकती, हमारे मुआशरे की इसलाह नहीं हो सकती, बल्कि हमें नज़मों को उन्वानात देकर अलग अलग नज़में लिखवाई जाने लगी। तो वहाँ से अट्ठाईस नज़मों का उरूज हुआ। और पहले तो पाबंद नज़में हमें देखने को मिलती हैं। नज़में चार किस्म की होती हैं, एक पाबंद नज़म होती है, एक मुअर्रा नज़म होती है, फिर आज़ाद नज़म और फिर नसरी नज़म। पाबंद नज़म उसको कहते हैं जिसमें शुरू से आखिर तक रदीफ़ का काफ़िया की पाबंदी हो, बहर की पाबंदी हो, वज़न की पाबंदी हो, सारी चीज़ें हों। और इसी तरह वो नज़म मुअर्रा यानी जिसमें इसको नज़म बेकाफ़िया भी कहते हैं, नज़म मुअर्रा भी कहते हैं, जिसमें काफ़िया ना हो, यानी इसमें भी बहर और वज़न की पाबंदी शुरू से आखिर तक भी होती है, अरकान की भी पाबंदी होती है, मिसरे छोटे बड़े नहीं होते, बराबर होते हैं, यानी जो सिर्फ इसमें काफ़िए से हम आज़ाद हो जाते हैं तो इसको नज़म मुअर्रा कहते हैं। तो इसी तरह तीसरी नज़्म है कि आज़ाद नज़्म कहलाती है। आज़ाद नज़्म भी बहर की पाबंदी होती है, वज़न की पाबंदी होती है, अरकान की भी पाबंदी होती है, लेकिन एक फ़र्क ये होता है कि यहाँ मिसरे छोटे बड़े हो जाते हैं, यानी अरकान की पाबंदी नहीं हो जाती, किसी लाइन में रुकन ज़्यादा हो गए, किसी में कम हो गए, इसकी वजह से कमी बेशी की वजह से मिसरे छोटे बड़े हो जाते हैं, तो ये आका ये आज़ाद नज़्म कहलाती है।
नज़्म की चौथी और आखिरी किस्म है नसरी नज़्म। नसरी नज़्म में ज़ाहिर सी बात है कि जैसा नाम से इसके इसके ज़ाहिर है कि इसमें किसी तरह की पाबंदी नहीं है, ना तो यहाँ कोई बहर है, न वज़न है, न कोई रुकन है। जो कुछ हमारे ख़यालात में एक तरतीब से आते रहे बाकायदा उसमें एक हम उसको नज़्म करते जाएँ, लिखते जाएँ, एक ख़ास कैफ़ियत के तहत एक मुअस्सर कैफ़ियत हो, एक तसलसल के साथ किसी बात को कहने के अंदाज़ को नसरी नज़्म में हम लाते हैं। एक कैफ़ियत होनी चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये कैफ़ियत सिर्फ नसरी नज़्म बल्कि तमाम किस्मों नज़्म की तमाम किस्मों भी यह कैफ़ियत होनी चाहिए। तो इस तरह हम देखते हैं कि नज़्म की कई किस्में हैं, यानी नज़्म की एक पाबंद नज़्म हो गई, मुअर्रा नज़्म हो गई, आज़ाद नज़्म हो गई और नसरी नज़्म हो गई। तो आज जो नज़्म हम पढ़ने जा रहे हैं ये एक पाबंद नज़्म है, यानी इसमें शुरू से आखिर तक बहर की पाबंदी की गई है, वज़न की पाबंदी की गई है, अरकान की पाबंदी की है की गई है। तो इस तरह हम देखते हैं कि अल्लामा इकबाल के यहाँ जो ज़ाहिर बात है कि हम अब जो पहले बात हमारी चल रही थी उसके तसलसल से हम फिर बात करना चाहते हैं कि उन्होंने खुर्दी और तरबियत पर बहुत ज़ोर दिया है और जो हरकत व अमल पर ज़ोर दिया है, यानी ये हमारी ज़िंदगी में हरकत अगर नहीं होगी तो हम कोई बड़ा काम नहीं कर सकते। आमतौर पर कहावत है कि हरकत में बरकत है। अल्लामा इकबाल का अब आइए कि फ़लसफ़े पे बात हो, आते हैं। सबसे पहले तो अल्लामा इकबाल ने बच्चों के लिए जो नज़में लिखी, बहुत मशहूर नज़्म बच्चे की दुआ है, हमदर्दी है, परिंदे की फ़रियाद, तराना हिंदी है, एक पहाड़ और गिलहरी है, एक गाय और बकरी, शहद की मक्खी, हिंदुस्तानी बच्चों का कौमी गीत, नया शिवाला वगैरह, ये बहुत सारी नज़में हैं। अल्लामा इकबाल का एक उर्दू कुल्लियात है जिसमें उनके चार शरीर मजमूए हैं, बांग दरा, बाल जिब्रील, ज़रब करीम, अरमुगान हिजाज़। आखिरी मजमूए में उनका उर्दू और फ़ारसी दोनों कलाम मौजूद हैं। फ़ारसी में उनकी तीन किताबें मौजूद हैं, असरार ख़ुदी, रमूज़ बेखुदी और पयाम मशरिक़। यही तो अल्लामा इकबाल का एक तारुफ़ किसी कदर तवील हो गया है, लेकिन अब आइए हम इस नज़्म के हवाले से बात करते हैं कि ये नज़्म तकरीबन उन्नीस सौ चार के आसपास लिखी गई है। ये एक पाबंद नज़्म है और गज़ल की हैयत में लिखी गई है, बयानिया नज़्म है। एक पाबंद नज़्म यानी इसमें रदीफ़ भी है, काफ़िया भी है, बहर भी है, वज़न भी है और अरकान की पाबंदी है कि शुरू से बराबर, यानी तो इसके दोनों मिसरे बराबर है, कहीं कमी बेशी नहीं। गज़ल की हैयत में गज़ल की तारीफ़ आप जानते हैं, पढ़ चुके हैं कि पहला मिसरा, पहला शेर मतला कहलाता है, मतला की जो खूबी है वो भी आप जानते हैं। और ये एक बयानिया नज़्म, एक तसलसल के साथ इकबाल अपने मंज़र निगारी का सहारा लेकर नज़्म को बयान करते जाते हैं और मंज़र निगारी का बेहतरीन नमूना इस नज़्म में देखने को मिलता है। शायर के अंदर एक कश्मकश देखने को मिलती है जो उनकी आरज़ू और ख्वाहिश में तब्दील होती नज़र आती है। वैसे अगर नज़्म के उन्वान पर गौर करें तो Aik aarzoo, तो आरज़ू किसे नहीं होती, हर शख्स के दिल में कोई ना कोई आरज़ू होती है, तमन्ना होती है, ख्वाहिश होती है। और ग़ालिब ने तो ये भी कहा था कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। तो कहीं ना कहीं ख्वाहिश हमारी इतनी शदीद होती है, इतनी अहम होती है हमारे लिए कि हम उसके लिए दिलो जान से तैयार होते हैं उसको हासिल करने के लिए।
इसी तरह इस इस, इस नज़्म Aik aarzoo में भी ख्वाहिश को पुरलुत्फ़ अंदाज़ में मंज़र निगारी का सहारा लेकर पेश किया गया है। उनकी दीगर नज़मों में भी यह कैफ़ियत देखने को मिलती है। वो अपनी नज़मों में मज़ाहिर फ़ितरत से बहुत काम लिया है। अल्लामा इक़बाल ने इस नज़्म भी जो है मज़ाहिर फ़ितरत यानी जो कुछ हमारे आसपास है बयानिया तौर पर हमने उसको नेचर के हवाले से बात करने की कोशिश की है। इस नज़्म में इसी चीज़ की फरावानी देखने को मिलती है। नज़्म में मुख्तलिफ़ किस्म के पैकर यानी इमेजरी को पेश किया है, यानी यहाँ पैकर तराशी है, इमेजरी एक एक चीज़ को लेकर किस तरह हरकत व अमल के ज़रिए उसको दिखलाने की कोशिश की है। अच्छा, यहाँ एक बात यह भी है कि इसमें एक पैगाम है, वो अपने पैगाम के लिए बराह रास्त नसीहत नहीं करते। अगर कोई पैगाम बराह रास्त नसीहत कर दिया जाए तो ज़ाहिर बात है कि फिर वो नज़्म या शायरी नहीं रहेगी, बल्कि अब ख़ामी हो जाएगी। बल्कि गैर महसूस तरीके से शायर अपनी बात को कहे कि लोग उससे उस बात को महसूस करें, वो ज़्यादा कारामद चीज़ होती है। तो यहाँ उन्होंने बिलवास्ता तौर पर यानी इनडायरेक्ट वे में मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपनी बात कहने की कोशिश की है। और यहाँ पर यह बात भी हम बता दें कि अभी नज़्म पे हम गौर करते हैं, लेकिन नज़्म की जो खूबियाँ हम पहले हम बता रहे हैं उनकी कि यह नज़्म सिर्फ़ इकबाल की आवाज़ नहीं है बल्कि एक पूरी नस्ल की आवाज़ है। शुरू के तेरह अशार तक तो लगता है कि इकबाल सिर्फ़ अपनी बात कह रहे हैं, लेकिन जब तेरह अशार के बाद हम सात अशार मज़ीद पढ़ते हैं, यानी ये पूरी नज़्म बीस अशार पर मुश्तमिल है। सात अशार पर जब मज़ीद गौर फ़िक्र करते हैं तो अंदाज़ा होता है कि इकबाल ने यह नज़्म सिर्फ़ एक मंज़र बयानी के बयानिया के लिए नहीं लिखी है, बल्कि इस सात अशार में उनका कोई ना कोई एक पैगाम पोशीदा है, बहुत बड़ा पैगाम है, वो खुल कर सामने आता है। यहाँ आरज़ू को उन्होंने एक अलामत के तौर पर इस्तेमाल किया है। इसी अलामत के ज़रिए इकबाल ने अपने ख़यालात, जज्बात व एहसासात को मुअस्सर तरीके से पेश किया है। इस नज़्म के ज़रिए इकबाल ने इंसान को कुछ कर गुजरने के लिए आमादा करना चाहा है, यानी इंसान का दुनिया में आने का जो मकसद है उस मकसद के ज़रिए वो पहचानना है और उस मकसद को पहचान कर उसको अपनी ज़िंदगी में उतारना है, उसके बाद अमल करना है ताकि हम दुनिया में कुछ करके जाएँ। इस मकसद का इजहार नज़्म के आखिरी शेर में देखने को मिलता है, यानी Aik aarzoo मुख्तलिफ़ करवट और पहलू जब बदलती हुई किस तरह अपना सफ़र पूरा करती है और आखिर में बामकसद पैगाम पर ख़त्म होती है। यानी यहाँ पर इनफरादियत अपनी ज़ात से जो आरज़ू शुरू होती है उसका ख़ात्मा इज्तिमाइयत पर होता है। इसमें मकसद और पैगाम का आफाकी तसव्वुर है। ये इतनी बातें हमने आपको बताई कि इसे नज़्म के हवाले से बात की, इकबाल के हवाले से बात की और उस नज़्म की इस नज़्म की क्या खुसूसियत वो भी हमने आपको वाज़ेह कर दी। अब आइए हम नज़्म को पढ़ते हैं ताकि हमें अंदाज़ा हो कि जो कुछ बातें की गई हैं वो कितनी कारामद हैं। तो उस नज़्म को हम पढ़ते हैं।
देखिए, इस नज़्म को जो शुरू होती है वो Aik aarzoo है और नज़्म का हम पढ़ पढ़ते हैं, इसको आप भी सुनिए गौर से और इसके एक एक लफ्ज़ पे, एक एक मिसरे पे, एक एक शेर पे गौर करने की ज़रूरत है। दुनिया की महफ़िलों से उकता गया हूँ यारब, क्या लुत्फ़ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो। शोरिश से भागता हूँ, दिल ढूंढता है मेरा, ऐसा सुकूत जिस पर तकरीर भी फ़िदा हो। मरता हूँ खामोशी पर, ये आरज़ू है मेरी, दामन में कोह के एक छोटा सा झोपड़ा हो। आज़ाद फ़िक्र से हूँ, उज़लत में दिन गुजारूँ, दुनिया के गम का दिल से कांटा निकल गया हो। लज्जत सरोद की हो, चिड़ियों के चहचहों में, चश्मे की शोरिशों में बाजा सा बज रहा हो। गुल की कली छिटक कर पैगाम दे किसी का, सागर ज़रा सा गोया मुझको जहाँ नुमा हो। हो हाथ का सिराना, सब्ज़ा का हो बिछौना, शर्माए जिससे जलवत खलवत में वो अदा हो। मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल, नन्हे से दिल में उसके खटका न कुछ मेरा हो। सब बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हों, नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा हो। हो दिल फरेब ऐसा कोहसार का नज़ारा, पानी भी मौज बन बनकर पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो। आगोश में ज़मीं की सोया हुआ हो सब्ज़ा, फिर फिर के झाड़ियों में पानी चमक रहा हो। पानी को छू रही हो झुक झुक के गुल की टहनी, जैसे हसीन कोई आईना देखता हो। मेहंदी लगाए सूरज जब शाम की दुल्हन को, सुर्खी लिए सुनहरी हर फूल की कबा हो। रातों को चलने वाले रह जाएं थक के जिस दम, उम्मीद की किरण मेरा टूटा हुआ दिया हो। बिजली चमक के उनको कुटिया मेरी दिखा दे, जब आसमां पे हर सू बादल घिरा हुआ हो। पिछले पहर की कोयल वो सुबह की मुअज़्ज़िन, मैं उसका हम नवा हूँ वो मेरी हम नवा हो। कानों पे हो न मेरे दैरो हरम का ऐसा, रोज़न ही झोपड़ी का मुझको सहन नुमा हो। फूलों को आए जिद्दम शबनम वज़ू कराने, रोना मेरा वज़ू हो नाला मेरी दुआ हो। इस खामोशी में जाएं इतने बुलंद नाले, तारों के काफ़िलों को मेरी सदा दरा हो। हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे। नज़्म यहाँ पर ख़त्म हो गई। इस नज़्म में कुल बीस अशार हैं। आपने देखा कि इस नज़्म के तेरह अशार तक आपने वो एक सिर्फ मंज़र निगारी का सहारा लिया है इकबाल ने, किस किस तरह से मंज़र मुख्तलिफ़ मंज़र को पेश किया है और उसके हवाले से उन्होंने बात की है। तो जो मंज़र पेश किया उसको तो हम ऊपर तेरह अशार को छोड़ दे रहे हैं, आप उसको पढ़ेंगे ख़ुद महज़ूज़ होंगे, ख़ुद लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। उन तेरह अशार को पढ़ने के बाद जब आप चौदहवां अशार पर जाएंगे, बाकी अशार पढ़ेंगे, तब आपको एक थोड़ा सा गौर फ़िक्र करने की ज़रूरत है कि इकबाल ने बाकी अशार में क्या बात कहने की कोशिश की है।
अब देखिए इकबाल ने जब तेरह अशार के बाद चौदह अशार पर आते हैं तो कहते हैं कि रातों को चलने वाले रह जाएँ थक के जिस दम। आम तौर पर लोग जब सफ़र पर निकलते हैं तो दिन में सफ़र शुरू हुआ तो रात में ख़त्म नहीं होता, रात में भी चलते रहते हैं। और आमतौर पर कहते हैं कि इकबाल का कहना कि जब चलने वाले थक जाएँ तो क्या करना, उम्मीद की किरण मेरा टूटा हुआ दिया, यानी जहाँ जिस तरह वो रह रहे हैं, जहाँ वो झोपड़ी में रहते हैं, वहाँ एक दिया रोशन है और उस रोशन से, रोशनी से जो दूर तक दिखाई पड़ता है, अंधेरी रात में कोई दिया रोशन हो, चिराग जल रहा हो तो उसकी रोशनी बड़ी दूर से नज़र आती है। तो इकबाल का यही कहना है कि अगर कोई मुसाफिर थक जाए तो कम से कम रात में जब उसको मेरा टूटा हुआ दिया नज़र आए तो वो उसके लिए एक उम्मीद की किरण होगी। यहाँ थकने से मुराद जब इंसान ज़िंदगी में थम जाए, उसको कोई सहारा ना मिले, कुछ ना मिले, तो यहाँ टूटा हुआ दिया क्या हो, वो इकबाल का अपना कलाम है, इकबाल की अपनी शख्सियत है, इकबाल का अपना पैगाम है। बिजली चमक के उनको कुटिया मेरी दिखा दें, यानी बिजली आमतौर पे जो है जब बिजली चमकती है तो कोई चीज़ नहीं नज़र आती, बिजली जब चमकती है तो वो चीज़ भी नज़र आ जाती है, कौन सी चीज़ कहाँ है, राह चलती हुई है। <coughs> तो कहीं ना कहीं एक हमें चलने का सहारा मिलता है, आगे बढ़ने का सहारा मिलता है। तो इकबाल उसी सहारे की तरफ के बात कर रहे हैं, बिजली चमक के उनको कुटिया मेरी दिखाते, जब आसमां पे हर सू बादल घिरा हुआ हो, पिछले पहर की कोयल वो सुबह की मुअज़्ज़िन, मैं उसका हम नवा हूँ, वो मेरी हम नवा हूँ। मुअज़्ज़िन कहते हैं अज़ान देने वालों को, जब सुबह होती है तो सुबह की नमाज़ के पहले अज़ान दी जाती है, तो कहते हैं कि वो तो सुबह की अज़ान तो मुअज़्ज़िन मस्जिद में अज़ान तो देगा ही देगा, लेकिन मेरे लिए तो मुअज़्ज़िन किसकी हैसियत, तो वो कोयल है। कोयल जब कूकती है तो लगता है, जब चिड़िया चहचहाती सुबह में तो सोने वाले समझ जाते हैं कि अब सवेरा होने वाला है, अब हमें बेदार हो जाना चाहिए। तो वही कहते हैं कि मैं उसका वो कोयल जो अज़ान दे रही है फितरत में, वो मैं उसका हम नवा हूँ, वो मेरी हम नवा, यानी हम दोनों एक दूसरे के पैगाम को समझें। कानों पे हो ना मेरे दैरो हरम का ऐसा, रोज़न ही मेरी झोपड़ी का मुझको सहन नुमा हूँ। कहें मैं दैरो हरम ना तो मैं मंदिर का सहारा लेना चाहता हूँ ना मस्जिद का सहारा लेना चाहता हूँ, किसी का एहसान नहीं लेना चाहता, बल्कि मेरा वो रोज़न ही झोपड़ी का मुझको सहन नुमा हूँ। झोपड़ी में जो चिराग जल रहा हो, जो रोशनदान से, रोज़न कहते हैं रोशनदान को, जो आप देखते हैं रोशनी निकलती रहती है, तो वहीं से दूर से देखने वाले को लगता है कि यहाँ से कोई उम्मीद की किरण लग रही है, रोशनी आ रही है, तो हमें उस तरफ चलना चाहिए। तो कहते हैं कि उसी से मुझे लगता है कि अब सहर हो रही है, अब ज़िंदगी की सहर हो रही है, अब हमें एक उम्मीद पुरउम्मीद होना चाहिए। फूलों को आए जिस दम शबनम वज़ू कराने, रोना मेरा वज़ू हो नाला मेरी दुआ हो। कहते हैं अब देखिए यहाँ भी उन्होंने बड़ी अच्छी पैकर तराशी की है। फूलों को आए जिस दम शबनम वज़ू कराने, वज़ू तो हाथ मुँह धोने को कहते हैं ख़ास अंदाज से, लेकिन फूलों पे जो शबनम गिरती रहती है तो कहते हैं कि वो एक बाकायदा शबनम जो है फूलों को वज़ू करा रही है, यानी उनको पाक कर रही है, उनको बेदार कर रही है।
क्या बात, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत।
रोना मेरा वज़ू हो नाला मेरी दुआ हो, यानी जो कुछ मैं लोगों के फिर अपनी कौम के गम में, अपने वतन के गम में अगर मैं रो रहा हूँ तो वही मेरा वज़ू है, वही मेरी दुआ है। और इसके आखिरी दो शेर देखिए वो बहुत दिलचस्प है।
इस खामोशी में जाए इतने बुलंद नाले, तारों के काफ़िलों को मेरी सदा ज़रा हो। कहते हैं मैं तो रात में खामोशी में हूँ, लेकिन इस खामोशी में जो मैंने रोना मेरा शुरू हुआ है उसका नाला इतना बुलंद जब बुलंदी तक जाए पहुँच गया है कि तारों के काफ़िलों को मेरी सदा ज़रा, यानी आसमान में हम तो रोना धोना तो ज़मीन पर कर रहे हैं, लेकिन आसमान तक मेरी सदा पहुँचे और तारों का काफ़िला हो उसके लिए मेरी सदा जो है ये बांग की आवाज़ हो, एक <clears throat> काफ़ी तो हो, सदा की आवाज़।
एक संकेत हो, एक सिग्नल जी।
अब देखिए आखिरी शेर में उनका ये पैगाम है कि हर दर्दमंद हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे। Aik aarzoo के ज़रिए अल्लामा इकबाल ने जो बात कहने की कोशिश की थी, आखिरी शेर में उसका निचोड़ आ गया कि हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, यानी दर्दमंद उसको कहते हैं कि जो दर्द मेरे दिल में है वही दर्द आप भी महसूस करें। तो ये दर्दमंदी होती है कि एक दूसरे के गम को महसूस करना, दर्द को महसूस करना दर्दमंदी। तो मैं जो महसूस कर रहा वही दर्दमंद दिल दूसरों को भी महसूस करें और बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे। बेहोश तो एक तरफ हम ये माने ले सकते हैं जो सो रहे हैं, लेकिन बेहोश से दूसरा मतलब ये भी निकलता है जो वाकई जागते हुए भी बेहोश हैं, उन्हें बिल्कुल गफलत में पड़े हुए हैं, उन्हें कोई अंदाज़ा नहीं, कोई शौर नहीं।
बिल्कुल।
तो इस तरह हम देखते हैं तो अल्लामा इकबाल वही कहते हैं कि जो कुछ मेरा नाला है शायद उनके अंदर कोई कैफियत पैदा कर दे, आगे बढ़ने का जज्बा पैदा कर दे, उनके अंदर हौसला हौसला अफजाई उनकी पैदा हो जाए, यही मेरा नाला है, यही मेरी दुआ है। इस तरह हम देखते हैं कि अल्लामा इकबाल की ये नज़्म Aik aarzoo बहुत ही खूबसूरत नज़्म है। हमें उम्मीद है कि बच्चों ने इसे बहुत गौर से सुना होगा और जानने की कोशिश की होगी इकबाल के बारे में, नज़्म के बारे में।
जी। और और सब जी।
वह इनफरादी तौर पर भी इस नज़्म को पढ़कर इसके मज़ीद इस पर गौर फ़िक्र करने की कोशिश कर सकते हैं।
और सबसे बड़ी बात है कि शुरुआत में ही सर ने ज़िक्र किया था कि इस नज़्म में और साथ ही साथ इकबाल की जो रचनाएं हैं उसमें आप नेचर को बहुत करीब से देखेंगे और इस पूरी नज़्म में हर लाइन में कोई ना कोई प्रकृति का एक स्वरूप, एक चेहरा, चाहे चांद हो, सूरज हो या तारे हों या बादल हों, पेड़ पौधे या फिर चिड़िया हो, तो सभी का इसमें जिक्र है। और बहुत खूबसूरत नज़्म, बहुत खूबसूरत संदेश इस नज़्म के माध्यम से Aik aarzoo आपने पढ़ी। उर्दू विषय का आज का ये चैप्टर था। सर, आपने हमारे छात्रों को, हमारे दर्शकों को ये अच्छी जानकारी समझाई, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया बच्चों, आपका भी शुक्रिया बहुत बहुत।
हमारे साथ मोहम्मद मुअज़्ज़मुद्दीन सर जुड़े थे department of education in languages से, NCERT दिल्ली से। और साथ ही मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अपने दर्शकों का, अपने छात्रों का जो हमारे साथ जुड़े रहते हैं लगातार। और चलते चलते एक जान, जानकारी, ज़रूरी जानकारी आपके लिए, अगर आप नए शिक्षा सत्र के लिए पाठ्यपुस्तकें नहीं प्राप्त कर सके हैं तो प्राप्त करने के लिए आप हमारे सेल्स काउंटर्स पर विजिट कर सकते हैं जो न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु और कोलकाता, गुवाहाटी में अवेलेबल हैं। ये सेल्स काउंटर सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे के बीच उपलब्ध रहते हैं। अगर घर बैठे ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हैं उसके लिए आप लॉग ऑन कीजिए हमारी website N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N और पी डी एफ वर्जन डाउनलोड करने के लिए लॉग ऑन कीजिए हमारी वेबसाइट से एप्लीकेशंस जो हैं N C E R T, ई पाठशाला और दीक्षा। तो इन माध्यमों से पुस्तकें प्राप्त कीजिए और लगातार आप बने रहिए ई विद्या के साथ शिक्षा और इन जागरूकता के कार्यक्रमों के लिए और इनसे लाभ उठाते रहिए। आप सभी का शुक्रिया, नमस्कार।